नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अदिति शर्मा, स्वागत करती हूं आप सभी का Film Window में। हाजिर हूं आपके लिए कुछ लेटेस्ट अपडेट्स लेकर। तो भाई विशाल कोटियन जैसे ही घर से बाहर हुए हैं, इतनी भड़ास उन्होंने घर के अंदर नहीं निकाली जितनी बाहर जाकर निकाली है। जी हाँ, काफी कुछ कहा है गेम के बारे में, शो के बारे में, मेकर्स के बारे में, अपनी सो कॉल्ड सिस्टर शमिता के बारे में। और उसके बाद भाई फैंस तो भड़कने ही थे। जो भी Shamita Fans हैं वो विशाल कोटियन पर भड़क चुके हैं, बहुत बुरी तरह से भड़क चुके हैं। काफी कुछ उन्हें खरी खोटी जो है वो सुना दी है। अब ऐसा हुआ क्यों है, आखिरकार विशाल कोटियन ने ऐसा क्या कह दिया है? तो विशाल ने काफी सारे इंटरव्यूज दिए हैं और उन इंटरव्यूज में उन्होंने खुलासा किया है कि किस तरह से बायस्ड जो है मेकर्स रहे हैं शमिता शेट्टी के लिए। शमिता शेट्टी को उनका ग्लूटन फ्री खाना मिलता था, हमें पूरी तरह से खाना नहीं मिलता था, हमें भूखा रखा जाता था। उन्हें मेडिकल इश्यूज हैं, उन चीज़ों के बेसिस पर उनको उनका ग्लूटन फ्री खाना पूरी तरह से दे दिया जाता था। तो अगर इस तरह से हमें भूखा रखा जाएगा तो हम भी तो बीमार हो सकते थे। तो एक चीज़ उन्होंने ये कही है। दूसरी चीज़ ये कही है कि भाई जिन जिन लोगों को वो जानती थी उनकी सपोर्ट के लिए उनको सबको अंदर भेज दिया गया था। तो बहुत ज़्यादा बायस्ड जो है वो मेकर्स का रवैया रहा है शमिता शेट्टी के लिए। और उसके बाद जो है जो फटकार पड़ी है Twitter पर विशाल कोटियन को, लोगों ने कह दिया कि भाई ShameOnYouVishal Kotian, तुम तो यार एक्चुअल में एक मतलब रियल लाइफ स्नेक हो। और डिस्गस्टिंग कहा है उनको लोगों ने, साथ ही कहा है कि आ, कुछ भी हो विशाल कोटियन Biggboss की हिस्ट्री का सबसे वर्स्ट जो है वो कंटेस्टेंट रहा है। तो इस तरह की चीजें जो है, इन चीजों का सामना विशाल कोटियन को करना पड़ रहा है शमिता शेट्टी के अगेंस्ट सारी चीजें कहने के लिए। और साथ ही शमिता शेट्टी के फैंस ने कहा है कि queen Shamita is a pure soul. जी हाँ, तो भाई क्वीन शमिता को कोई कुछ नहीं बोलेगा। अब आपको क्या है इस बारे में कहना, क्या आपको भी लगता है कि मेकर्स बायस्ड रहे हैं शमिता शेट्टी के लिए? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए एंड लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ।